तो कैसे हैं आप लोग उम्मिद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे आज मैं आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग भी अलराजी से पैसा ट्रांसपर करते हैं और आपका पैसा किसी वज़े से ट्रांजेक्शन में रुक जाता या कोई दिक्कत आ जा उनको पता ही नहीं होता है कि हम कैस पैसा कैसे बैश सकते हैं कैस का मतलब यह होता है कि आपको यहां से पैसा ट्रांसपर कर देना है कैस किसी के नाम पर और वह वहां जा करके कहीं भी जा करके जहां उसे पैसा उसको मिलता है जैसे कि अपना होगे वेस्टन यूनियन तो व से पहले मैं आपको यह बता देता हूँ कि पैसा आपको किस तरीके से आपको मिलेगा वहाँ पर ठीक है उसकी beneficiary क्या है सारी चीज़ा पहले वह बता देता हूँ फिर अगर आपको पैसा फास गया है आपने transfer किया है और आपका पैसा नहीं पहुचा है तो उसका solution में 100% बना दूँगा जिससे कि आप लोगों को फुल तरीके से समझ में आया गए कि अगर हमारा पैसा रुख जाता है तो हमें क्या करना है तो आपको करना कि यहाँ पर लिखावा है ट्रांसपर ट्रांसपर पर किलिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ या इंडिवेजूयल तो आपको इंडिवेजूयल ही रखना जदतर मेरे लगा alors एंडिवेजूयल ही पैसा वेशते तो इंडिवेजूयल और यहाँ पर आपको अपनी जो कंट्री है वह सर्च कर लेना है आपको कंट्री तुरंड आ जाएगी यहाँ पर पैसे आपको इtwерб फिर आपको करना क्या होगा यहां पर देखें लिखावा bank account wallet and cash pickup तो आपको करना क्या होगा cash pickup पे click कर देना है cash pickup पे click करने का बस select bank service तो आपको इस पे click करना है यहां पर दो option दिया जाते है एक तो moneygram C2O provider transform C2O यह भी provider है तो ज्यादा तर मैं जो choose करता हूँ वह मैं करता हूँ moneygram तो मैंने यहां पर moneygram कर दिया यहां पर मैं कर दूँगा इसको next उसके बाद beneficiary nationality आपको choose करने नहीं है कि beneficiary में nationality कौन सी है तो यहां पर मैं जिसे इंडियन रखूँगा उसके बाद फिर से में next कर दूँगा next करने के बाद यहां पर देख लेजिए यहां पर सारी चीज़ा है पूरी detail यहां पर आ गई अब आपको नहीं समझवाता तो यहां edit का option है edit पर click कर सकते हैं फिर मैं इसको कर दूँगा यहां से confirm confirm करने के बाद मेरे पास एक OTP आएगा OTP डालने के बाद यह जो मेरी beneficory है यह अपने add हो चुगे यहां पर मुझे call किया जाएगा मैंने कई बार बताया है कि यहां पर call me now लिखा होता है call me now पर click करेंगे एक call आएगी आपको उसमें number बताया जाएगा आप number डालेंगे और आपकी beneficory add हो जाएगी ठीक है तो आपको करना क्या इसी तरीके से beneficory add कर लेनी है और इसी तरीके से cash become में आपको पैसा भेज देना है